चल भाई, आज बात करते हैं Brahmacharya Ke Nuksaan के बारे में। नुकसान है क्या क्या, कितने नुकसान है Brahmacharya के? भाई तुम लोग सोच रहे होगे आज मैं क्या बोल रहा हूँ, पहले जो बोल रहा हूँ वो सुन लो भाई, क्योंकि Brahmacharya Ke Nuksaan है शायद इसी वजह से तुम कर नहीं पा रहे हो, और फ़ायदे हैं मास्टरबेशन के, बैड हैबिट के, इसलिए तुम गलत आदतों में फंसे हुए हो, क्योंकि उसमें तुम्हें फ़ायदे मिल रहे हैं। तो Brahmacharya Ke Nuksaan के बारे में जान लेते हैं। पहला नुकसान तो यह है कि तो जो तुम्हारा दिमाग इतने साल मास्टरबेशन करने के बाद, अश्लीलता में घुसने के बाद कमज़ोर हो गया, सोचने समझने की शक्ति कम हो, कम हो गई इसकी, किसी काम का नहीं रहा, फोकस नहीं रहा, किसी काम में मन नहीं लगता, दिमाग काम ही नहीं करता, कुछ हो ही नहीं पाता। तो अब वो चीज़ ख़त्म, दिमाग बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगा, बहुत ज़्यादा एक्टिव दिमाग हो जाएगा, कुछ ना कुछ नया क्रिएट करोगे, अच्छे थॉट आएंगे, नेगेटिव थॉट ख़त्म, फोकस करने वाला बहुत ज़्यादा तुम्हारा दिमाग हो जाएगा। तो Brahmacharya का ये पहला नुकसान। दूसरा नुकसान, आंखों से कमज़ोर दिखाई दे रहा है, ख़त्म। ज़्यादा मास्टरबेशन की वजह से आंखें कमज़ोर हो जाती हैं, धुंधला दिखता है, दूर की और पास की निगाह कमज़ोर हो जाती है इससे। पर जब आप Brahmacharya करते हो तो ये चीज़ बिल्कुल ठीक हो जाती है, आपको दूर का पास का बिल्कुल क्लीन और साफ दिखाई देता है। तो ये दूसरा नुकसान। तीसरा नुकसान क्या है? तुम्हारा ये चेहरा, आंखों के नीचे तुम्हारे काले गड्ढे, रात में देर से सोने की वजह से तुम देर तक मोबाइल देखते रहते हो, आंखों के नीचे काले गड्ढे आ जाते हैं, चेहरा डल हो जाता है, बहुत ज़्यादा काला पड़ जाता है। तो ये तीसरा नुकसान है, क्योंकि तुम्हें Brahmacharya के बाद ये चीज़ नहीं होगी। तुम्हारा चेहरा बहुत ज़्यादा चमकदार होगा, आंखों में चमक आएगी, चेहरे से एक तेज आएगा, बहुत ज़्यादा अच्छे दिखने लगोगे तुम, एकदम गोरा चमकदार चेहरा हो जाएगा तुम्हारा। तो तीसरा नुकसान। चौथा नुकसान क्या है भाई? तुम्हारे बाल वक्त से पहले झड़ने लगे, गंजापन आने लगा, सफ़ेद होने लगे, तो ये चीज़ें ख़त्म हो जाएगी Brahmacharya के बाद। ये चौथा नुकसान है। जब तुम्हारे बाल वापस आने लगेंगे, बाल आहिस्ता आहिस्ता काले होने लगेंगे, सब सेट हो जाएगा भाई, मोटे मजबूत बाल हो जाएंगे तुम्हारे, झड़ना बिल्कुल बंद। तो ये चौथा नुकसान। पांचवा नुकसान, बॉडी में किसी तरह की कोई कमी है, हड्डियों में चटकने की आवाज़ आती है, बीमारियों से लड़ नहीं पाती बॉडी, बीमारियां ज़्यादा होती हैं, कुछ भी है भाई, बॉडी की जो भी कमी है वो सब ख़त्म। और इतने साल जो मास्टरबेशन करने से जो अंदर के जो खोखलापन आ गया वो भी ख़त्म, Brahmacharya करने के बाद वो भी ख़त्म, मजबूत शरीर हो जाएगा, इम्यून सिस्टम मजबूत मजबूत होगा तुम्हारा, बीमार तुम बहुत ज़्यादा कम पड़ोगे। कितना फ़ायदा तुम्हारी बॉडी को होने वाला है। अगर तुम्हें हैवी वेट उठाने में तकलीफ़ होती है तो वो भी ख़त्म, हाथ मजबूत हो जाएंगे, चौड़े हाथ होंगे मजबूत, छाती चौड़ी हो जाएगी सुबह पुशअप्स वगैरह लगाने से, क्या क्या नहीं होगा, सब बेनिफिट्स ही बेनिफिट्स। पर ये पांचवा नुकसान है इसका। अब तुम सोच रहे होगे भाई कि मैं इस तरह की फिजूल बातें क्यों कर रहा हूँ, क्यों मैं नुकसान नुकसान कर रहा हूँ जबकि ये तो फ़ायदे हैं भाई। हाँ ये फ़ायदे हैं, ये फ़ायदे हैं, पर तुम्हें ये नुकसान लग रहे हैं इसलिए तुम Brahmacharya नहीं कर पा रहे। मेरे कहने का मतलब यही है।
मेरे कहने का मतलब समझो, तुम्हें ये नुकसान लगते हैं इसलिए तुम फेल हो रहे हो, Brahmacharya नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि तुम्हें ये फ़ायदे नहीं चाहिए, ये तुम्हें नुकसान लग रहे हैं इसलिए तुम Brahmacharya नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि तुम्हें सुबह उठना पड़ेगा, दिनचर्या बदलनी पड़ेगी, बहुत सारी कुर्बानी देनी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। तो ये सब चीज़ें तो नुकसान वाली है ना, तो फ़ायदे कहाँ से हुए? तुम्हारे लिए तो नुकसान हुआ ना, तुम्हारे लिए फ़ायदा क्या है? वो मास्टरबेशन करना, जब अकेले में कोई ना हो, कुंडी लगाओ, हम हस्त मैथुन करने लग जाओ, हिलाओ खूब, अपने जो वज्र धातुओं से निकाल दो अपने हाथों के ज़रिए, नाली में बहा दो, जो बॉडी की ताकत है, ख़त्म। कोने में बैठ जाओ, फ़ोन लेकर घंटों फ़ोन वीडियोस देखते रहो, रील्स स्क्रॉल स्क्रॉल करते रहो, वहाँ पे मॉडल्स देखते रहो, फिगर वाली जो जिम करके नंगी होके आती हैं, वो करता है बस, वो है तुम्हारे लिए फ़ायदे। ये Brahmacharya का नुकसान है और वो बैड हैबिट के फ़ायदे हैं तुम्हारे लिए, इसलिए शायद तुम नहीं कर पा रहे। भाई अवेयर हो जाओ, मान जाओ भाई, जो गलत आदतों की चीज़ें तुम्हारे अंदर लगी हुई हैं उन्हें बेनिफिट समझना बंद कर दो। क्या है वो? वो कुछ देर का ही मज़ा है, वो उस वक्त तुम्हें अंधा कर देगा, कुछ न सो, कुछ भी सोचने लायक नहीं छोड़ेगा जब तुम कर रहे होगे। करते वक्त ये सब चीज़ें तुम्हें बहुत ज़्यादा अच्छी लगेंगी, तुम्हें लगेगा इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट है, पर इसके नुकसान उसके बाद तुम जानते हो क्या होते हैं। तुम्हारी अंतरात्मा चीख चीख के बोले बोल रही होती है कि तुमने जो किया, जो तूने किया वो गलत किया भाई, तूने वो गलत किया, तुझे वो नहीं करना चाहिए था। और करते वक्त ये चीज़ इतनी ज़्यादा काम इच्छा हावी होती है ना, तुम्हें कुछ नहीं दिखाई देता भाई, कुछ भी। और उसके बाद जब हो जाती हैं चीज़ें, मन भर जाता है थोड़ी देर में, तो अंदर से गिलानी होती है, अंदर से मन है, एक आत्मा है जो चीख चीख के बोल रही तूने गलत किया, पर फिर भी तुम्हें ये बेनिफिट लग रहा है, फिर भी तुम नहीं छोड़ पा रहे हो, बार बार ये कहना नहीं छोड़ पा रहे हो। अबे छोड़ यार, ये बहाने मत बना यार, सही बता रहा हूँ, छोड़ दे, छोड़ दे भाई। जो Brahmacharya में नुकसान लग रहा है उसके फ़ायदे देख, तो उस नुकसान के फ़ायदे देख कितने हैं, कर ले भाई। ऐसा नुकसान कौन नहीं करना चाहेगा जिससे ज़िंदगी बन रही है, हर कोई चाहेगा भाई। मैंने किया, मुझे चाहिए ये नुकसान, मैं दूंगा कुर्बानी, करा मैंने आज, और भी बहुत सारे लोग जिन्होंने करा, कर रहे हैं। तू कब करेगा भाई? तू कब तक उन फ़ायदों के पीछे भागेगा जो सिर्फ कुछ सेकंड के हैं, कुछ मिनट के फ़ायदे हैं। ज़िंदगी भर का रोना पछताना है, कुछ भी नहीं है उसके बाद। कब तक तू उन चीज़ों के भाई पीछे भागेगा? तो भागना बंद कर दे भाई, ज़िंदगी भर के फ़ायदों के पीछे भाग जो लगातार मिलते रहेंगे, मिलते रहेंगे, मिलते रहेंगे, उम्र बढ़ती रहेगी पर फ़ायदे मिलते रहेंगे, बुढ़ापा भी देर से आएगा। तो ऐसे नुकसान के पीछे भाग जहाँ तुझे फ़ायदा दिख रहा है, ऐसे फ़ायदों के पीछे मत भाग जिसमें बहुत तेरा बहुत बड़ा तेरा नुकसान है, बहुत बड़ा नुकसान है, इतना भी इतना नहीं, बहुत बड़ा। खोखली बॉडी है तुम्हारी भाई, बिल्कुल गलत आदतों आदतों में फंस के बस उसी वक्त अच्छी लगेगी, उसके बाद बुरा लगेगा, अंदर से खोखले हो जाओगे। तो सोच लो भाई, या तो फ़ायदों के नुकसान या नुकसान के फ़ायदे, दो रास्ते हैं भाई। तो I hope भाई जो कहा तुम्हें समझ आया होगा भाई, समझ लो मेरी बात। वीडियो को लाइक और शेयर कर दो भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर दो नए आए हो तो, और Telegram पे भी ज्वाइन कर लो भाई, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसका भी, Telegram Telegram पे ज्वाइन मारो। तो मिलता है अगली बार, धन्यवाद।